Hello friends, तो आज का हमारा Topic है effect of substituent on activity of ring. तो हम ये लेक्चर हम तीन देख रहे हैं, benzene and its derivative का हम दो लेक्चर कवर कर चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हो तो आप यहाँ आई बटन पर क्लिक करके पहले उनको देख लें, तभी आप देखें। तो चलिए अब हम समझते हैं सबसे पहले कि सब्सटीट्यूट क्या होते हैं। तो इसको समझने के लिए एक एग्जांपल देखते हैं कि आपने कभी लोग मोस्टली क्रिकेट देखते हैं तो जब कोई खिलाड़ी चोटिल हो जाता है तो क्या करते हैं, उसकी जगह हम कोई नए प्लेयर को ग्राउंड में उतार देते हैं एज ए सब्सटीट्यूट। मतलब हम उसकी जगह कुछ देर के लिए किसी और को जब हम वहाँ पे भेजते हैं तो वो सब्सटीट्यूट कहलाता है। बेंजीन में समझते हैं क्या है कि ये हमारी क्या है, बेंजीन रिंग है। तो यहाँ पे सिक्स हाइड्रोजन अटैच हैं। अब यहाँ पे क्या हुआ, ये एक हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दिया अगर हमने सी एच थ्री के साथ, तो हमारा सी एच थ्री यहाँ पे क्या है, एज ए सब्सटीट्यूट वर्क कर रहा है, मतलब सब्सटीट्यूट कहलाता है। अगर हम एक हाइड्रोजन के हाइड्रोजन को रिप्लेस करके उसकी जगह हम और कुछ लगा देते हैं, कोई ग्रुप या वो। अब हम जानते हैं कि इफ़ेक्ट क्या पड़ता है। जैसे ये हमारा बेंजीन रिंग है, अब हमने यहाँ पे हाइड्रोजन नॉर्मल है, अब हमने अगर इसकी जगह सी एच थ्री को लगा दिया तो ये एक सब्सटीट्यूट है, तो अब इससे इस बेंजीन रिंग पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, ये इसकी रिएक्टिविटी है वो डिक्रीज हो जाएगी कि रिएक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी, ये हम देखते हैं। अब जो हमारा बेंजीन होता है वो हाईली रिएक्टिव कंपाउंड होता है, एक हाईली रिएक्टिव रिंग होती है। क्यों? क्योंकि इसमें हमारा पाई बॉन्ड प्रेजेंस होता है। पाई बॉन्ड, अब पाई बॉन्ड कैसे होते हैं, पाई बॉन्ड क्या करते हैं, डिलोकलाइज होते रहते हैं। यहाँ से ये यहाँ पे मूव हुआ, फिर ये यहाँ मूव हुआ, फिर ये यहाँ मूव हुआ, अगेन फिर ये यहाँ पे हुआ, ये यहाँ पे हुआ, ये यहाँ पे हुआ। इससे क्या हो रहा है, ये अपना रेजोनेंस शो कर रहा है, और रेजोनेंस शो करने की वजह से क्या होता है, ये हाईली रिएक्टिव होता है। और इसमें ये भी होता है कि पाई बॉन्ड होता है यहाँ पे, ये पाई बॉन्ड है, इसकी वजह से क्या है, ये हमारा एडिशन रिएक्शन भी देता है, एडिशन रिएक्शन देता है, यहाँ क्लीवेज बनता है और ये हमारा एडिशन रिएक्शन भी देता है। इस वजह से क्या होता है, ये हाईली एक्टिवेट होता है और इसमें कोई भी ग्रुप ऐड हो सकता है। अब हाईली एक्टिवेट है, कोई भी ग्रुप ऐड हो सकता है, तो जो हमारे सब्सटीट्यूट ऐड हो रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, इसकी रिएक्टिविटी को बढ़ा रहे हैं कि घटा रहे हैं, ये चीज़ है। अब जो सब्सटीट्यूट होते हैं वो क्या करते हैं, उनके नेचर पे डिपेंड करता है कि वो सब्सटीट्यूट की एक्टिव मतलब एक्टिविटी को बढ़ाते हैं कि घटाते हैं। अब नेचर कैसे होते हैं, सब्सटीट्यूट के नेचर दो तरह के होते हैं, या तो वो रिंग एक्टिवेटिंग ग्रुप नेचर के होंगे या फिर रिंग डीएक्टिवेटिंग ग्रुप। दो तरह के होते हैं, रिंग एक्टिवेटिंग ग्रुप और रिंग डीएक्टिवेटिंग ग्रुप। अब ये किस चीज़ पे डिपेंड करते हैं, अब जो हमारी एक्टिविटी है हाईली वो हमारे नंबर ऑफ रेजोनेंस पे शो करती है। जितने ज़्यादा रेजोनेंस उतना ज़्यादा कंपाउंड हाईली रिएक्टिव होता है, जितने ज़्यादा रेजोनेंस। अब क्या करते हैं, जो रिंग एक्टिवेटिंग ग्रुप है ना, वो नंबर ऑफ रेजोनेंस को बढ़ा देते हैं, और जब नंबर ऑफ रेजोनेंस को ये एक्टिवेटिंग ग्रुप बढ़ा देंगे तो इसकी रिएक्टिविटी भी बढ़ जाएगी। और रंग रिंग डीएक्टिवेटिंग ग्रुप क्या करते हैं, ये नंबर ऑफ रेजोनेंस को घटा देते हैं। अब ये नंबर ऑफ रेजोनेंस अगर घट जाएंगे तो इसकी रिएक्टिविटी भी घट जाएगी। चलिए अब हम इन दोनों ग्रुप को देख लेते हैं एक बार क्या है।
तो हमारे रिंग एक्टिवेटिंग ग्रुप, अब इनके पास एक कैपेसिटी होती है कि ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन निगेटिव होते हैं हाईली, तो ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं। अब इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे, इससे क्या होगा, उसमें रेजोनेंस बढ़ जाएगा, रेजोनेंस बढ़ जाएगा, इससे क्या होगा, उसमें रिएक्टिविटी भी बढ़ जाएगी। और रिंग डीएक्टिवेटिंग ग्रुप क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन विथड्रॉ ग्रुप होते हैं, ये उसमें भी मतलब ये रेजोनेंस को कम करती हैं। अब ये रेजोनेंस को कम करते हैं, इस वजह से क्या होता है, रिएक्टिविटी भी घट जाती है। अब एग्जाम्पल के माध्यम समझते हैं, कुछ इसके एग्जाम्पल भी हैं, आप ये याद कर लेना, इसकी नोट्स में डाल दूंगा ग्रुप में, आप वहाँ से ले लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। अब इसके एग्जाम्पल ये हैं कि एल्काइल ग्रुप, ये एल्काइल ग्रुप जो C H three, C H two, C H three ये होते हैं, ये क्या होते हैं, मीथिल हो गए, इथिल हो गए, मीथिल इथिल, ये क्या है हमारे एक्टिवेटिंग ग्रुप हैं, जो क्या करते हैं, इसकी एक्टिविटी को बढ़ा देते हैं। ईस्टर ग्रुप हो गए, हाइड्रोक्सी ग्रुप हो गए, एल्कॉक्सी ग्रुप हो गए, ये हमारे हैं रिंग एक्टिवेटिंग ग्रुप। और रिंग डीएक्टिवेटिंग ग्रुप क्या है, ये हमारे हेलोजन्स हैं, इसके एग्जांपल कार्बोनिल हैं, अमोनिया, साइनो, नाइट्रो। ये क्या करते हैं, ये रिंग, रिंग की एक्टिविटी को घटा देते हैं, मीन्स रिंग डीएक्टिवेटिंग ग्रुप हैं। अब एक एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि ये आखिर काम कैसे करते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं रिंग डीएक्टिवेटिंग ग्रुप का, अगर हम समझें तो क्या होगा, हमने एक एग्जाम्पल उठा लिया, यही उठा लेते हैं एन ओ टू, हमने एन ओ टू यहाँ पे ऐड कर दिया। अब एन ओ टू ऐड होके क्या हुआ, एन ओ टू पे यहाँ निगेटिव चार्ज होता है, एन पे पॉजिटिव चार्ज होता है। अब क्या हुआ, ये पॉजिटिव चार्ज है तो यहाँ से हमारा बेंजीन का जिसने पाई बॉन्ड डिलोकलाइज तो होगा ही होगा, यहाँ से इधर मूव हुआ तो यहाँ पे, और यहाँ से क्या हुआ, ये इधर मूव हुआ। अब ये जब बॉन्ड मूव हुआ, इसके बाद ये आगे जा नहीं सकते क्योंकि यहाँ पे निगेटिव चार्ज है हमारा, मतलब रेजोनेंस क्या हुआ, इन्होंने कम कर दी, यहीं के यहीं क्या हो गया, यहाँ पॉजिटिव चार्ज हो गया, यहाँ डबल बॉन्ड, ये यहाँ गया था बॉन्ड तो यहाँ डबल बॉन्ड लग गया, ये यहाँ गया था तो इसने इसकी पॉजिटिव, यहाँ पे निगेटिव चार्ज आ गया है। अब ये कंटिन्यूस नहीं हो पाया, मतलब कंटिन्यू नहीं हो पाया, जिस वजह से क्या हुआ, हमारा रेजोनेंस नहीं बन पाया पूरा, हमारा रेजोनेंस नहीं बन पाया तो क्या हुआ, इसकी रिंग की जो एक्टिवेटिंग है वो गिर गई और ये क्या हो गया, डिक्रीज हो गई हमारी एक्टिविटी। तो इसलिए ये हमारे जितने ये सारे हैं, ये हमारे क्या हैं, डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है। और नाइट्रो हमारा स्ट्रॉन्ग डीएक्टिवेटिंग ग्रुप, सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है हमारा एन ओ टू नाइट्रो। चलिए अब हम देखते हैं रिंग एक्टिवेटिंग ग्रुप का एक एग्जाम्पल देखते हैं। हमने ओ एच ले लिया, एल्काइल ग्रुप होते हैं, ester, hydroxy group, O H group. अब हमने क्या किया, एक ओ एच ग्रुप हमने अटैच किया इस पर, ओ एच ग्रुप हमने अटैच किया उस पर। अब ओ एच ग्रुप पे क्या होते हैं, लोन पेयर होते हैं। एक चीज़ और याद रखना, जो हमारे रिंग एक्टिवेटिंग ग्रुप होते हैं ना, इन पे लोन पेयर, जो लोन पेयर लगे होते हैं ना, वो रिंग एक्टिवेटिंग ग्रुप होते हैं और वो क्या करते हैं, एक्टिविटी को बढ़ाते हैं। अब यहाँ ओ एच है तो ओ पे क्या है हमारा लोन पेयर लगे हुए हैं। अब क्या होगा, यहाँ पे लोन पेयर है तो यहाँ से इन्होंने यहाँ पे शिफ्ट हुए एक, ये वाला यहाँ शिफ्ट हुआ। अब यहाँ पे सिंपल देखिए, ये यहाँ शिफ्ट हुआ तो यहाँ डबल बॉन्ड हो गया और यहाँ पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा क्योंकि यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ पे जा चुके हैं। अब ये वाला यहाँ शिफ्ट हुआ, यहाँ का क्या, यहाँ का बॉन्ड कहाँ चला गया, इधर, तो हमारे ये क्या हो गया, नेगेटिव चार्ज हो गया। अब क्या होगा, अगेन ये मूव करेंगे, ये सेम ऐसा ही रहेगा लेकिन ये वाला नेगेटिव यहाँ मूव करेगा, पॉजिटिव यहाँ मूव करेगा। इन्होंने फिर मूव किया, अब क्या हो गया, यहाँ पे इधर किया तो ये डबल बॉन्ड बन गया, यहाँ पे डबल बॉन्ड आ गया, यहाँ पे पाई बॉन्ड इधर शिफ्ट हो गया, ये सेम है प्लस, और यहाँ नीचे आ जाएगा नेगेटिव चार्ज हमारा, ये देखिए नीचे हमारा नेगेटिव चार्ज। अब ये अगेन मूवमेंट करेंगे, इन्होंने क्या किया, फिर से मूव किया यहाँ पे और ये वाला इधर। अब क्या हो जाएगा, ये है हमारा, ये यहाँ पे डबल बॉन्ड इधर आ जाएगा और ये हमारा यहाँ पे नेगेटिव चार्ज यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा। अब क्या होगा, ये नेगेटिव चार्ज फिर ऐसे मूव करेगा, पाई बॉन्ड मूव तो करते रहते हैं, और ये वाला क्या करेगा, इधर मूव करेगा। तो अब सिंपल वापस वही सिचुएशन आ गई कि अब क्या हुआ, जब हमारा ये नेगेटिव इधर गया, ये इधर गया, तो हमारा क्या बन गया यहाँ पे, अब देखना यहाँ पे मतलब सेम ये वाला ग्रुप आ जाएगा, ये बॉन्ड है, ये बॉन्ड क्या हुआ हमारा, ये नेगेटिव हमारा यहाँ शिफ्ट हो गया, ये बॉन्ड आ गया, और ये पॉजिटिव डबल बॉन्ड था ना जो, वो हमारा क्या हो जाएगा, ओ एच, वापस यहाँ पे लोन पेयर लग जाएंगे और प्लस का साइन हट जाएगा। तो हमारी सेम ये सिचुएशन आ गई है। तो बस इसके क्या हुआ, अब रेजोनेंस और बढ़ गई इसमें, अब रेजोनेंस और बढ़ गई, इसका मतलब क्या है, इसकी एक्टिविटी और बढ़ गई, और ये हमारे क्या है, इसने रिंग एक्टिवेटिंग ग्रुप ने क्या किया, हमारी एक्टिविटी को और बढ़ा दिया। I hope आप लोगों को ये समझ आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल से जुड़े रहें ऐसी फार्मेसी की और वीडियोस के लिए। Thank you, take care.